हालो गाईज वेलकम टू बिकेश रुटरियल्स और आज हम लोग करने वाले हैं क्लास 11 इंग्लिश का चैप्टर नमबर टू स्नैप्शोट्स बुक से और इस चैप्टर का नाम है दा एड्रेस और इसके राइटर है मर्गा मिन को तो आएए शुरू करते हैं इस वीडियो को वाले के लिए अपना माँ के लिए जाती है अपने मां की जो समान है उसको खोजने के लिए जाती है after the war यह पर war मतलब second world war के बाद Holland में अपना माँ का समान को लेने के लिए जाती है हुआ क्या था कि second world war के दौरान Hitler जो था वो काफी अत्यचार कर रहा था जीवस लोग के उपर पे और यह narrator और उनकी माँ क्या थे जीवस थे तो उसलिए उनको Holland शोर के भागना पड़ा था उस समय और भागते समय वो लोग अपना समान कहीं छोड़ दिये थे तो आज वो narrator जो है मरगम इनको वो क्या कर रही है अपनी मा का जो समान है वो उसको लेने के लिए जा रही है तो कैसे लेने जाती है उसी का sadful story है यह when she finds them और जब उनको यह समान मिलता है the objects evokes memories of her earlier life तो यह objects जो है वो इनके अंदर पहले का जो जीवन का जो यादे है वो ताजा कर देती है evokes मतलब होता है arouse यादे ताजा कर देती है उनके मन में however she decides to leave them all behind and resolves to move on लेकिन वो क्या करती है यह decide करती है कि इन सब समान को छोड़ देना है and decides to resolve to move on resolve का मतलब होता है decide और decide करती है कि यह सब समान को छोड़ को हम जिंदगी में क्या करेंगे आगे बढ़ेंगे यह था ब्रीफ इंट्रो तो आईए इस स्टोडी को शुरू करते हैं डीटेल में कैसे क्या होता है Do you still know me? I asked तो narrator जो है मटगम इनको वो जाती है और किसी के घर पे जाती है और बोलती कि क्या आप मुझे अभी भी पैचानती है The woman looked at me searchingly तो वो जो दूसरी तरफ जो औरत थी वो मुझे देखती है और काफी searchingly कुछ ढूनते वे ऐसे रूप में देखती है वो मुझे She had opened the door a ching ching का मतलब काफी थोड़ा सा ही वो दरवाजे को खोली थी I came closer and stood on the step तो मैं नरेटर जो है उनके पास गई और जाके सिरियोर पर खड़ी हो गई No, I don't know you तो वो जो woman है वो बोलती है कि नई मैं तुम्हें नहीं जानती I am Mrs.S's daughter मैं Mrs.S की बेटी हूँ नरेटर बोलती है तो यह आप याद रखिएगा नरेटर की मा का नाम क्या है Mrs.S और यहाँ पर जो वो woman है उस woman का भी नाम हमें पता चलेगा आगे इस्टोरी में तो अब आपको पहले ही बता देते हैं उस woman का नाम है Mrs.Dorling आगे इस्टोरी में भी आएगा तो जो लिए महीं देखते हैं She held her hand on the door as though she wanted to prevent it from prevented opening any further तो वो जो औरत थी Mrs.Dorling वो क्या कि वो दर्वाजे पर इस तरीके से हाथ रखी हुई थी ऐसा लग रहा था कि वो prevent कर रही है और उसको खुण ले नहीं देना चाती थी मतलब वो चाती नहीं थी कि दर्वाजा और खुले और कोई अंदर आ जाई या फिर कोई अंदर देख ले Her face gave absolutely no sign of recognition और उस woman के चेहरे से लग रहा था कि वो एकदमी मुझे नहीं पहचानी है She kept staring at me in silence और वो मुझे देखी जा रही थी चुपचाप से देखी जा रही थी और woman का नाम क्या है Mrs. Darling और narrator के मा का नाम क्या है Mrs. S But I was mistaken तो narrator सोचती है कि हो सकता है मुझे से गलती हो गई है I thought perhaps it isn't her मुझे लगा कि वो वो नहीं है जो मैं सोचके आई हूँ मतलब वो Mrs. Darling नहीं है उनको लगा I had seen her only once fleetingly तो लेखक बोलती है कि मैंने उने सी वेकी बार देखा था वो भी fleetingly, fleetingly मतलब for a very short time काफी कम समय के लिए देखा था तो हो सकता है मैं चेहरा भूल गई हूँ And that was years ago और वो भी कई सालों पहले देखा था करती है, दरवाजे को छोड़ देती है हातों से and step to the side और आके side में खरी हो जाएती है She was wearing my mother's green knitted cardigan तो जब लेखक जब वो में जो है Mrs. Darling वो दरवाजा को छोड़ देती है तो उनका जो हरे रंग का जो cardigan, cardigan मतलब sweater होता है और वो ही sweater, वो Mrs. Darling अभी पहनी हुई थी तो narrator का नजर उस पर पढ़ता है The wooden buttons were rather pale from washing और उस cardigan का जो buttons अभे, वो wooden का था वो धोते-धोते pale हो गया था, yellow ही हो गया था She saw that I was looking at the cardigan तो वो Mrs. Darling देखती है कि वो narrator जो है, वो उनका sweater को ही देख रही है तो वो क्या करती है And half heat herself again behind the door वो फिट से जाएके द्रवाजे के पीछे छीप जाती है आधी छीप जाती है But I knew now that I was right लेकिन अब लेखक समझ जाती है कि लेखी का समझ जाती है कि कि मैं सही घर पे आई हूँ, मेरा एडर सही है Well, you know my mother, I asked तो नाइटर अब बोलती है कि अच्छा, तो आप मेरी मा को जानती है इसका मतलब Have you come back? तो वो में भी अब बोलती है कि अच्छा, वो में भी पहचान गई, बोलती है कि तुम आ गई? I thought that no one had come back मुझे तो लगा कोई नहीं आया Only me तो नाइटर बोलती है कि नहीं सिफ मैं ही आया हूँ और कोई नहीं आया आपको पता हो रहाएगी ये लोग क्याद किया थे पहले Second World War जब हुआ था तो ये लोग Holland छोड़के भाग गए थे और अभी वापस आया हुए है सिफ नाइटर आया हुए है उनकी मा का समाल लेने के लिए तो वही है फिस डॉर्लिंग बोलती है कि तुम आगे तो बोलती है नहीं सब कोई आगए क्या तो नाइटर बोलती है कि नहीं सिफ मैं आई हूँ अटोर ओपें और क्लोज इंदा पैसेज बिहाइंडर तो लेखी का देखते है कि पीछे एक पैसेज है गलियारी में एक दरवाजा खुलता है और फिर बंद होता है और मस्टी इसमेल इमर्ज और वहाँ से एक मस्टी इसमेल आता है मस्टी इसमेल मतलब बहुत ही बुरा बगबू आता है मस्ठी स्मेल कब आता है जब कोई आपका मानली जे रूम है और उसमें बहुत दिन से फ्रेश एर अगर अंदर नहीं जाए और वो रूम थोड़ा डैम्प हो भीगा भीगा हो तो वैसा जो इसमेल आता है उसको बलते हैं मस्ठी स्मेल आई रिग्रेट आई कान्नाट दो एनिधिंग फोर यू तो मिस्ठी डॉर्लिंग बोलते हैं कि मुझे दुख है कि मैं तुमारे लिए कुछ नहीं कर पाई और कुछ नहीं कर पाऊंगी मैं यहां पर खासकर से ट्रेंस आई हुई हूँ आपसे एक कुछ दिर के लिए बात करना चाहती हूँ इट इस नॉट कॉन्विनेंट फोर मी नाओ सेट दा वूमें तो वूमें बोलते हैं कि यह मेरे लिए कंविनेंट नहीं है चुबिया जनक नहीं है अभी आई कांट सी यू अनधर टाइम अभी हम तुमसे नहीं मिल सकते हैं तुम कोई दूसरा समय में आओ इस लग रहा था कि वह दर्वाजे को बन करती है क्यूंकि वह घर में किसी को डिस्टर्ब नहीं करना चाहती थी उसलिए वह बहुती साथानी से दर्वाजे को बन करती है I stood where I was on the step तो लेखी का जहां पर खड़ी थे वो वहीं पर खड़ी रही और दर्वाजा उन्होंने बन कर दिया Mrs. Darling ने The curtain in front of the bay window moved और bay window बे विंडो कैसा होता है आप पिक्चर में देख पा रहेंगे बे विंडो खिर्की बाहर का तरफ लिखला होता है तो उस बे विंडो में एक क्या लगा था पर्दा लगा हुआ था वो पर्दा कलसा हिला समवन इस्टेर एड मी और कोई पर्दा को साइट करके मुझे थुरा देखा लेखी का कोई कुछी ने देखा और हो सकता है कि उस इंसान ने मिसव डेरLING से पूछा होगा अंदर में कि मुझे क्या चाहिये था और यह वोमें ने क्या बोला होगा उसको कुछ नहीं चाहिये था ही ने तो लेखी का ऐसा सुछती है कि अंदर में ऐसा हुआ हुआ होगा I looked at the nameplate again, तो लेखी का राइटर फिर से उस nameplate को देखती है, और डर्लिंग इट सेट, तो अब आगिया वहाँ पे नाम डर्लिंग, तो उसमें लिखा हुआ था डर्लिंग, मिसिस डर्लिंग, इन ब्लैक लेटर्स काले अक्छोरों में लिखा गया था, और वाइट पेंट पे थोड़ा उचे में क्या लगा हुआ था, और उस जैम में लिखा हुआ था, नमबर 46, तो अब नर्याटर क्या हो रही है, अब वापस लॉट के आ रही है, और वो जब जैसे यसे लॉट रही है, वैसे वैसे वो अपनी मा के बारे में सोचती है, जिनोंने नर्याटर को ये अड्रेस दिया था, कई सालों पहले, it had been in the first half of the world war, और ये अड्रेस उनोंने कब दिया था, जब वर्ल वर्ड जब चल रहा था, second world war, उसका second half, first half में, वर्लवार कब से कब चला था second world war आपको पता होगा between 1939 and 1945 के बीच में second world war चला था तो उसका first half में उन्होंने ये address बताया था narrator को I was home for a few days तो मैं कूजिनों के लिए घर आई हुई थी तो लेखी का flashback बताती है कि क्या हुआ था उस दिन तो लेखी का भी क्या करी है इस्टेशन की तरफ जा रही है और जाते जाते यह सब बात को सोच रही है और सोसे सोसे हम लोगों को बता रही है कि लेखी का कूजिन के लिए घर आई हुई थी and it struck me immediately that something or other about the rooms had changed और लेखी का जब घर में आके देखती है तो उनको लगता है कि कुछ समान मिसिंग है घर में से my mother was surprised I should have noticed so quickly और मेरी ममी जो थी अब बोलिये इसका ममी का नाम क्या था नरेटर का ममी का नाम मिसिस एस तो मिसिस एस जो थी वो काफी सर्प्राइज हो गई कि कैसे इना जल्दी नरेटर नोटिस कर ली कि कुछ समान मिसिंग है then she told me about मिसिस ड डॉर्लिंग के बारे में जो house number कितना में रहती है number 46 यह सब आपको यादर करते जाना है I had never heard of her but apparently she was an old acquaintance of my mother मैंने उनके बारे में कभी नहीं सुना था लेकिन ऐसा लग रहा था कि वो मेरी मा की दूर की कोई जान पैचान की रिसेदार है whom she hadn't seen for years जिन से मेरी माने कई सालों से नहीं मिला था she had suddenly turned up और वो अचनक से आ गई थी Mrs. Darling and renewed their contact और फिर से उनका contact वापस से चालो हो गया since then she had come regularly और तब से वो हमारे घर में लाकादार आ रही थी regularly आ रही थी every time she leaves here she takes something home with her said my mother तो मेरी ममी मुझे बताती है कि हर वार जब वो यहां से जाती है तो वो कुछ न कुछ अपने साथ अपने घर लेके जाती है she took all the table silver in one go वो तो एक बार में क्या कि जितने भी table मतलब डारेंग टेबल पर जितने भी silver के जो बरतन उरतन थे वो सब एक बार में ले गई वो and then the antics plates that hung there और उसके बाद जो वो वाल पे जो unique plates सब जो टंगा हुआ था वो भी वो ले गई फिर she had troubled lugging those large vases और एक बार तो क्या हुआ कि उन्हें काफी मुश्किल हुआ lugging lugging मतलब होता है carrying carry करने में क्या carry करने में those large vases फुलदानी जो था वहाँ पर बड़ा बड़ा उसको carry करने में उनको काफी दिकत हुआ Mrs. Darling को and I am worried she got a creek in her back और मुझे tension हुआ कि उनके जो कमर में क्या आगई क्रिक क्रिक मतलब अकरन अकरन सी आगई उनके कमर में from the cockery को उठाने से my mother shook her head pityingly तो मेरी मम्मी जो थी वो काफी दुख में अपना सीर हिलाती है कि sympathetically मतलब pitying मतलब काफी दया भग के भाहों से वो अपना सीर हिलाती है I would never have dared ask her मेरे में तो हिम्मत ही नहीं था उनसे ये बोलने का कि वो मेरे सब समान को ले जाए क्यों ले जाए क्योंकि अभी यूद चल रहा है अगर ये लोग ऐसे ही छोर के चलेंगे तो समान तो बरबाद हो जाएगा लेकिन अगर किसी को swap के जाएंगे और बाद में कभी लोट के आएंगे जैसे कि अभी narrator आयो ही अपना समान को लेने के लिए तो वह उनका ममी भी सोची थी कि कभी ने कभी समान लेके जाएंगे बाद ने होगा समान तो वह बोल रहे है कि I would never have dared ask her मुझे तो हिम्मत ही नहीं था कि कभी हम उनसे ये बाद बोल पाएं कि आप मेरा समान आप रख लीजिए she suggested it to me herself उन्होंने खूद मुझे ये बाद बता था कि आपका सब समान हम रख लेते उन्होंने किसने Mrs. Darling ने she even insisted यहां था कि वह काफी जिद भी की थी she wanted to save all my nice things वह बचाना चाती थी मेरे जितने भी अच्छे-च्छे समान है उनको अपने पास रख के if we have to leave here we shall lose everything she says अगर हम इने ऐसे ही छोड़के चलें गए तो यही पर छोड़के चलें गए तो यह सब समान बरबाद हो जाएगा ऐसा मेरी ममी बोलती है नाइटर की ममी उमका नाम क्या है Mrs. S have you agreed with her that she should keep everything I asked तो नाइटर पूछती है कि आपने क्या माल लिया कि यह सब समान वो खुद रख लेंगी अब उनका हो जाएगा यह सब समान as if that's necessary my mother cried तो मेरी ममी तो चीला के बोलती है कि क्या यह ज़रूरी है पूछना उनसे यह सब समान वो रख लेंगी it would simply be an insult to talk like that यह काफी insulting होगा कि मैं उसे यह बात पूछू कि क्या यह सब समान आप रख लीजिएगा मतलब यह तो obvious है कि ज़रूर वो समान लोटा देगी बात में जाके and think about the risk she is running और यह मन भूलो कि वो कितना risk ले रही है हमारे कारण each time she goes out of the door with a full suitcase और bag हर बार जब वो घर से बाहर जाती है तो एक पुरा भरती suitcase यह फिर bag लेके बाहर जाती है और कितना risky होता है उसके लिए यह सब ऐसा ममी बोलती है narrator को my mother seemed to notice that I was not entirely convinced तो मेरी ममी मेरा चेहरे को देखती है और मेरा चेहरे को देखर उन्हें पता चलता है कि मैं पूरी तरह संतुष नहीं हुए उनके जवाब से she looked at me reprovingly तो उसके कारण से वो मुझे काफी गुसे से देखती है and after that we spoke no more about it और उसके बाद से हमने इसके बारे में कुछ भी बात नहीं किया meanwhile I had arrived at the station without having paid much attention to things on the way और ऐसा लेकी का सोच्टे सोच्टे कहां तक पहुँच गई है आपको पता है वो इस्टेशन की तरफ जा रही थी इस्टेशन पहुच गई और आस्ते में उनने कुछ भी दिखा तो उस पर ज़्यादा attention वो नहीं पे की थी ध्यान नहीं थी रास्ते पर क्या चीज दिखा उन्हे I was walking in familiar places again for the first time since the war तो यूद के बाद पहली बार वो अपने जाने पेचाने जगों से होखे गुजर रही थी But I did not want to go further than was necessary लेकिन मुझे जितना काम था मतलब जहां तक इस्टेशन तक ही काम था वहीं तक वो लेख गई उसके आगे और कहीं नहीं गई I did not want to upset myself with the sight of streets and houses full of memories from a precious time मैं अपने आपको upset दुखी नहीं करना चाहती थी उन सब रास्तों और उन सब घरों को देखकर जिन से मेरी काफी चादा यादे जूरी हुई है और काफी precious time मैंने वहाँ पे बिताया है In the train और लेखिका चाहिए अब ट्रेन में बैट जाती है In the train back I saw Mrs. Darling in front of me again तो लेखिका के सामने फिर से Mrs. Darling दिखाई पड़ती है मतलब फिर से उनके बारे में सोचती है उनके दिमाग में Mrs. Darling फिर से उनका चेहरा आता है ट्रेन में बैट के अब सोच रही है कि as I had first time I met her तो जैसा मैंने पहली बार मिला था वैसा ही चेहरा फिर से उनके दिमाग में आता है It was the morning एक बार वो सुबे का दीन होता है लेखिका सोच रही है ये कि सुबे का time होता है After that day my mother had told me about her जिस दिन लेखिका कि मम्मी ने उनने बताया था Mrs. Darling के बार में उसके बाद वाला दीन में का सुबे का time है ये I had got up late मैं काफी late उठी थी And coming downstairs और जब मैं सिरी से उतर रही थी I saw my mother about to see someone out मैंने देखा कि मेरी मम्मी किसी को बाहर छोडने जा रही है A woman with a broad back एक औरत थी जिनका कमर जो था पीट जो था वो काफी चोड़ा था मतलब वो कौन थी Mrs. Darling की थी जिसका broad back था There is my daughter said my mother See back on to me तो मेरी मम्मी Mrs. S वो क्या करती है मेरी तरफ इसारा करके बताती है कि वो देखो वो रही मेरी बेटी The woman nodded and picked up the suitcase The woman बलती है और उस हुक्स में suitcase को टांग के रखते है तो वहांसे वो अपना suitcase उठाती है और she wore a brown coat वो brown coat पहनी होई थी and a shapeless hat और एक hat पहनी होई थी जिसका कोई shape नहीं था shape place था Does she leave far away I asked तो narrator पुछती है कि क्या ये काफी दूर रहती है क्या Seeing the difficulties she had going out of the house with the heavy case लेखी का देखती है कि वो काफी भारी-भारी case शुटके-शुटाके जा रही है तो पुछती है क्या वो बहुत दूर रहती है क्या In Marconi street said my mother Number 46 Remember that तो ये रहा अपका complete address इसको आपको काफी याद रखना है काफी important है ये तो address क्या है Number 46 Number house है वो और Marconi street में उनका घर है तो लेखी का कि मां उनको बताती है बोलती है क्यों याद रखना I had remembered it तो नेटर ने इसको याद भी रखा हुआ है But I had waited a long time to go there लेकिन नेटर को बहुत दिन तक इंदिजार करना पदा वापस यहाँ पर लॉट के आने के लिए यहाँ पर कहाँ पर यह लोग अभी कहाँ पर है Holland में वापस लॉट के आई हुई है Initially after the liberation तो आजादी के बाद मतब यूद समाप्त होने का बाद I was absolutely not interested in all that store stuff मुझे एकदमी दिलचस्पी नहीं था उन सब समानों में जो मेरी मम्मी की थी And naturally I was also rather afraid of it और सभाईक बात है कि मैं काफी डर भी रही थी इन सब समानों से Afraid of being confronted with things डर किस बात का था मुझे डर लग रहा था कि Confronted with things that That had belonged to a connection that no longer existed क्योंकि यह सब समान उस वेक्टी से belong कर रहा था उस relation को बता रहा था जो relation अभी जो connection अभी exist ही नहीं करता है मतलब हो सकता है उनकी माम मर गई हो और उसी क्वज़े से सोचती है कि वो दुख में नहीं जाना जाती है फिर से उसलिए वो afraid है कि समान को फिर से वो देखना नहीं चाहती है Which were hidden away in cupboards and boxes and waiting in vain until they were put back in their place again और यह सब समान क्या है अभी hidden है छीपी हुई है cupboards में और boxes में और यह सब समान वेट कर रही है इंतिजार कर रही है वो भी वेट में फाल्तु इंतिजार कर रही है कि वो लोग फिर से they were put back in the place again फिर से आपने वापस उसी पुराने जगा पर रखे जाए वो सब समान इंतिजार कर रही है which had endured all those years और यह सब समान है यह सब समान यह इतने साल को बरदास कर लिये है because there were things कि यह लोग समान है मतलब इंसान तो उनकी जो मम्मी है वो तो जिंदा नहीं रही लेकिन यह समान जो है वो इंतिजार कर लिया लेकिन मारी मम्मी इंतिजार नहीं कर पाई but gradually everything became more normal again लेकिन फिर धिरे धिरे यूद के बाद सब सीज नॉर्मल हो गिया bread was getting to be a lighter color bread जो था वो lighter color का हो रहा था इसका मतलब जो पहले जो bread होता था वो coarse मतलब काफी rough होता था brown color का होता था वो धिरे धिरे अच्छा quality का जोगी होता होता है whiter color का वो उन्हें मिलने लगा मतलब वही बोला गया कि bread was getting to be a lighter color light color का white color का जो bread होता है वो काफी अच्छा quality का होता है soft होता है और जो brown करका होता है वो थोड़ा rough होता है coarse होता है तो bread अच्छा मिलने लगा There was a bed you could sleep in unthreatened और एक ऐसा भीशतर था जहां पर बिना ड़के सो सकते थे A room with a view you were more used to glancing at each day और एक ऐसा room भी था जहां पर काफी अच्छा सौंधरिय देहने को मिलता था And one day I noticed और एक दिन क्या हुआ कि मुझे पता चला कि I was curious about all the positions that must still be at that address एक दिन क्या होता है कि narrator को याद आता है कि उनको curiosity होता है बेचेनी सी होता है कि वो सब समान क्योंना वो address में पढ़ा होगा तो क्योंना हम लेके आ जाए I wanted to see them touch and remember उनका मन क्या कि उनको समान को एक बाट देखे चुए और उनको याद करे तो उसलिए वो narrator क्या की यहाँ पे आ गई है समान को लेने के लिए address क्या है number 46 माटकोनी स्ट्रीट Holland में After my first visit in vain to Mrs. Darling's house I decided to try a second time तो लेखी narrator का तो first visit था वो तो fail हो गया था कुछ फायदा नहीं हुआ तो narrator अभी train में बैटी भी और सुष्टी की चलो एक बाट फिर से try करके आते हैं तो वापस train से उतरती है और घर पे जाती है उनका Now a girl of about 15 opened the door अब अपकी बाट क्या होता है कि यह क्लरकी जो की 15 साल की होती है वो दरवाजा खोलती है I asked her if her mother was it home मैं उनसे पूछती हूँ कि क्या आपकी मुमी घर पे है No, she said, my mother is doing an Iran एकि नहीं, मेरी ममी थोड़ा बाहर गई है, Iran मतलब सौट्री कहीं काम से थोड़ी बाहर गई है, वो गोलती है वो दो लड़की है, 15 साल की, वो, Mrs. Darling की बेटी है No matter, I said, I will wait for her तो narrator बोलती है कि कोई बात नहीं, मैं थोड़ी दर इंतिजार कर लेती हूँ I followed the girl along the passage तो narrator वो लड़की ये पीछे-पीछे जाती है और रास्ते से गुज़र के An old-fashioned iron Hanukka candle holder hung next to a mirror तो वो देखती है कि ये काफी पुराने जवाने का Iron candle holder था, Hanukka candle holder वो टंगा हुआ था, ठीक mirror के side में We never used it because it was much more cumbersome than a single candlestick तो वो जो candle holder था, वो नेटर का थासली में और नेटर बता रही है हमें कि उन्होंने उनकी family जो थी, उन्होंने इस candle holder को कभी use नहीं किया क्योंकि वो काफी कमबर था है, हैंडल करने में काफी मुझकी आता था उसको than a single candlestick, compared to candlestick Candlestick काफी आराम था यूज करने में तो उसलिए हैं लोग candlestick यूज करते थे बजाए, Hanukka candle holder के Once you sit down, ask the girl तो वो लड़की पूश्ची है, जो 15 साल की है वो बोलती है कि आप बैठेंगी नहीं She held open the door of the living room वो living room का तरवाजा खोलती है और बोली कि आई आप अंदर बैठी है I went inside pastor, मैं उसके पीछे-पीछे अंदर चली गई I stopped horrified तो लेखी का जब living room के अंदर जाती है तो उन्हें काफी, वो रुख जाती है और काफी डर सी जाती है उनको डर लगता है I was in a room I knew and did not know मैं एक ऐसी room में थी जो मुझे, जुचे मैं जानती भी थी और जिशे नहीं भी जानती थी जानती कैसे थी, क्योंकि वह पर जितने भी सामान था वो सब उनीका था उस हिसाब से वो जानती थी और नहीं जानती थी, क्योंकि वो जिस surrounding में रखा गया था जिस room में रखा गया था, वो room उनका नहीं था वो room तो Mrs. Darling का था तो इसलिए बुला गया कि उसरों को नहीं जानती थी I found myself, I found myself in the midst of things I did want to see again but which oppressed me in the strange atmosphere तो वो ही बरताया जाता है कि मैं अपने आपको उन सब समानों के बीच में पाई जिसे मैं देखना चाहती थी लेकिन उनका जो strange atmosphere था आसपास का जो atmosphere था वो मुझे काफी बेचेन कर रहा था दुख दे रहा था और because of the tasteless way everything was arranged या फिर हो सकता है मैं डड़ गई इसलिए भी क्योंकि काफी बेकार तरीके से वो लोग सजा के रखे थे उस रूम को because of the ugly furniture और the muggy smell that hung there furniture काफी अगली था वहाँ पर और muggy smell, muggy मतलब वही फिर से मस्थी smell, जब room damp हो और वहाँ पे fresh air ना आये तो जैसे गंद आता है वैसा गंद आ रहा था फिर से तो उस गंद के कारण लेखी का को कुछ ठीक नि लगा उस room में I don't know but I scarcely dare to look around me मुझे पता नहीं क्या reason था कि मुझे क्यों डर लग रहा था लेगिन मुझे हीमत में वहाँ कि मैं room के चारओ तरब देखूँ क्योंकि उनकी सब पुरानी यादे फिर से ताजा हो जाती The girl moved a chair तो वो लेखी जो 15 साल की है वो एक chair लाके देती है I sat down, nighter उस पर बैठती है and stared at the woolen table cloth और देखती है कि के wool का जो table cloth है उस पर नजर पढ़ता है उनका I rubbed it तो लेखी का अपना जो हाथ है उस पर रॉब करती है My fingers grew warm from rubbing तो लेखी का जो fingers से वो गरम हो जाता है रब करने का बज़ा से friction का बज़ा से I followed the lines of the pattern तो फिर लेखी का क्या करती है वो table cloth जो था उसका side side में चो pattern बना हुआ है वो pattern को फॉलो करती है उस पर अपना उंगली चलाए जारी है Somewhere around the age there must be a burn mark that had never been repaired तो nighter को पुड़ाना याद याद है और वो बोलती है कि कही न कही इस design में इनारे पर कही न कही एक जलने का मार्क होगा जो से रिपेर नहीं किया गया होगा तो लिखे को अभी भी साड़ा बात याद है My mother will be back soon said the girl लगकी बलते है कि मेरी मा तुरंत आ जाएगी I have already made tea for her मैंने उनके लिए चाय बनाया है Will you have a cup क्या भी एक cup पीएंगी Thank you, nighter बलते है कि thank you I looked up, the girl put cups ready on the tea table तो nighter जो है वो उपर देखती है और देखती है कि वो जो लड़की है वो cups जो है वो सजा रही है tea table पर She had a brought back तो उसका भी कमर और पीटर जो था वो काफी चोड़ा था Just like her mother उसकी ममी की तरह और ममी का नाम क्या है Mrs. Darling She poured tea from a white pot एक white pot से वो चाय धाल रही है All it had was a golden gold border on the lid तो उस white pot के जो धकन जो था लीड जो था उस पे gold border लगा हुआ था I remember लेकिए को याद रहाता है वो बात She opened a box and took some spoons out तो और लड़की जो है वो क्या करती है एक box खोलती है और कुछ हुआ से चमच निकालती है That's a nice box I heard my own voice तो ये narrator जो है वो खुदी बोलती है कि वो काफी अच्छा box है जिस box में क्या रखा हुआ था Spoonze रखा हुआ था I heard my own voice उन्हें अपना बात खुदी सुनाई परता है मतलब उनको लगता है कि कोई और उनका आवाज उनको सुनाई दिया It was a strange voice वो काफी अजीब सा आवाज था उस रूम में As though each sound was different in this room ऐसा लग रहा था कि इस रूम में हर एक आवाज अलग है दूसरे एक आवाज लग रहा था मतलब लेकी करा तो खुदी भूली है कि That's a nice box उनको लग रहा था कि कहीं और सा आया वो आवाज Oh you know about them She had turned around and brought me my tea तो बोलती है कि अच्छा तो तुम इसके बारे में चानती हो तुम्हें ये box bar के बारे में पता है वो पीछे घूरती है और मेरे लिए चाय लेके आती है She laughed और वो काभी हस्ती भी है My mother says it's antique वो बोलती है कि उनकी मम्मी जो है मतलब Mrs. Darling जो है उनका कहना है कि ये काफी antique है, unique है We have got lots more बोलती हमारे पास ये सब बहुत चारा चीज है इस box के जैसा She pointed round the room और वो रूम के चारो तरफ उंगली दिखा के बताती है कि देखो वो देखो ये सब ये सब She for yourself बोलती है कि आप खुद ही देखो I had no need to follow her hand तो narrator बोलती है कि मुझे कोई जुरोत नहीं था उसका hand को follow करने का I knew each thing मुझे तो हर एक चीज पता था कि किस में क्या खास बात है She meant I just looked at the steel life over the tea table तो narrator का नजर सीव किस पे था उस tea table पे जो समान वहान पड़ा हुआ था उस पाई उसी के नजर थाऊंगा As a child I had always fancied the apple on the pewter plate तो जब लेही का एक बच्ची थी तब वो उनको हमेशा pewter plate पर apple जो सजा हुआ मिलता था उनको काफी पसंद था उनको वेसे सजा हुआ apple We use it for everything she said तो वो लड़की अभी भी बता रही है कि हम लोग हड़ चीज के लिए स्तमाल करते है Once we even ate of the platters hanging there on the wall बोल रही है कि वाल में एक plates ठंगा हुआ है कुछ तो वो बोलती है कि एक बार तो हमने उस plates में खाना भी खाया था I wanted to so much मैं उसमें बहुत चीज करना चाहती थी But it wasn't anything special लेकिन उसमें कुछ खास उतना बात लिखला नहीं I had found a burn mark on the table cloth तो narrator जो उंगली सहला रही थी उस table cloth के चारो तरफ से और बोली थी कि कही ने कही जलने का निशान होगा तो उन्हें वो जलने का निशान मिल जाता है burn mark मिल जाता है The girl looked questioningly at me तो लड़की देखती है कुछ question करने का भाव से उसको देखती है narrator को Yes, I said तो narrator अब बोलते कि You get so used to touching all those lovely things in the house You hardly look at them anymore हाँ, जब आप अपने घर में राते हो तो आपको इतना used to हो जाते हो आप उस समान से इतना आदत लग जाता है आपका कि You hardly look to look at them anymore कि आप उन पर देखना ही बन कर देते हो जब नर्मल जो घर का समान होता है उसके आप लोग इतना used to हो जाते है कि उस पर ठिक चे देखते भी नहीं है You only notice when something is missing आप उस पर ध्यान तम देते हो जब वह समान आपके पास ना रहे तो Because it has to be repaired क्योंकि वह समान कहां गया होता है repair होने के लिए गया होता है और because you have lent it या फिर आपने किसी को दिया हुआ होता है For example, example के लिए नेटर अपना खुदा example दे रही है मतलब नेटर को पता है कि वह क्या भूल रही है वो रखी को लड़bing तो नहीं समझ पाही होगी कि वह क्या बोल रही है कि नेचर बोल रही है कि उनहें उनकी मंझी ने उस समान एनको दिया था और तब उनको उस समान को असली मिस कर रही है वो, वो ही बता रही है यहाँ पर Again I heard the unnatural sound of my voice तो लिखीका वो फिर से अपना यावाज फिर से सुनाई परता है And I went on और लिखीका फिर से बोलना चालू करती है I remember my mother once asked me if I would help her polish the silver मुझे याद है कि मेरी मम्मी ने एक पर मुझे बोला था कि मैं उनकी मदद करू silver को polish करने में It was very long time ago, काफी दिन पहले था वो And I was probably bored that day Or perhaps I had to stay at home और मैं उस दिन काफी bored भी हो रही थी यह फिर हो सकता है कि मुझे उस दिन घर में रहना परा था उसलिए मैं बोर हो रही थी Because I was ill, क्योंकि मैं बीमार थी As she had never asked me before तो बोल रही है कि मेरी मम्मी ने कभी मुझे Silver को polish करने के लिए नहीं बोला था लेकिन आज बोला था I asked her with silver cement तो मैंने पूछा आपनी मम्मी से कि कौन सा silver को polish कर दू आपको पता है silver का मतलब होता है चांदी And she replied surprised और मेरी मम्मी जो है वो reply देती है काफी surprise होके That it was the spoons तो चमच को साफ करो Forks and knives काटेदार चमच और नाइच छूरी को साफ करो Of course And that was the strange thing और ये काफी आजीब बात था I didn't know the cutlery we ate of everyday was silver कि नाइचर को ये तक पता नहीं था कि वो cutlery ये जो चमच फॉक्स नाइफ जो है जिसे वो लोग रोज खाते थे वो silver का था नाइचर को ये बात तक पता नहीं था तो वो ये incidents share करती है 15 years old girl के साथ The girl laughed again तो वो लड़की फिर से हस परती है I bet you don't know it is either I looked intently at her तो लेखी का ये बार बोलते है मैं sure बोल सकती हूँ कि तुम्हे भी ये बात पता नहीं होगा कि तुम जिसमें खाना खाती हो वो सब समान क्या चीज़ का होगा silver का होगा ये बात तुम्हे भी पता नहीं होगा What we eat with जिसमें खाना खाते वो चांदी का है Well do you know तुम्हें पता है क्या She hesitated वो हिचकी चाये मतलब उसको पता नहीं था कि वो उसका spoon और fork सब चांदी का है She walked to the sideboard and wanted to open a drawer तो वो sideboard की तरफ जाती है और drawer खुलने अकोशिस करती है और बोलती है कि I will look I jumped up, I was forgetting the time तो narrator तुरंट उठ जाती है और बोलती है कि I must catch my train मुझे ट्रेन भी पकरना है She had her hand on the drawer तो उस लड़की का हाट drawer बहुत चुका है और drawer खोलने भाली है Don't you want to wait for my mother वो बोलती है कि क्या तुम परी मम्मी के लिए इंतिजार नहीं करोगी No, I must go I I walk to the door तो narrator बोलती है कि नहीं मुझे जाना ही होगा तो एतना पोलती है नहीं दर्वाजे का पास पहुच जाती है The girl pulled the drawer open लड़की का कटिया drawer को खोल देती है I find my own way और narrator निकल जाती है रूम से बाहर I walk down the passage नेटर वक करी है पैसेज की तरफ उस गल्याडी से वक किये जा रही है I heard the jingling of spoons and fox और तब मुझे सुनाई परता है जितने भी वो चमच और fox से उनका गेडने का आवाज तो चंचन का आवाज आने लगता है At the corner of the road और रास्ते पे जाके एक corner से देखती है कि I looked at up at the nameplate फिर से वो nameplate पे देखती है और उसमें लिखा होता है Marconi Street it said Marconi Street लिखा हुआ है उस nameplate पे I had been at number 46 उसमें 46 लिखा हुआ है The address was correct और यह address 100% correct था But now I didn't want to remember it anymore लेकिन अब उस address को मुझे याद नहीं रखना है I wouldn't go back there मुझे हमें वापर वापस नहीं जाओंगी Because the objects that are linked to your memory With the familiar life of former times क्यों वापस नहीं जाओंगी क्योंकि वो जो objects है जो आपकी यादों के साथ जुरी हुई है और वो यादे कपकी है आपके पहले के वक्त ही है instantly lose their value तो वो सब जो objects है वो सब अपना value lose कर देते है keep them again in strange surroundings वो सब समान जिससे क्या है यादे जुरी हुई है वो सब तो वो सब समान का क्या होता है value lose हो जाता है कब जब आप उसको किसी एक अजीब surrounding में बैठके या फिर कोई और आपको उसको उसमें कुछ सब करें तो उस समान का value चला जाता है विट करता आप इसको समान जोटे से भारी के रोम में रह रही थी रेंटे रूम था वेर था शर्ट्स औ ब्लैकावर प्रेपर इस्टील हंग एलोंग दा विंडोस और उस रूम में, रूम के खिरकी पर ब्लैकावर प्रेपर के चोटे-्शोटे टुकरे अभी भी टंगे हुए थे ब्लैकावर प्रेपर 2nd World War के टाइम में यूज होता था उसमें क्या करते थे कि ब्लैक प्रेपर खिरकी पर टाइँ दे थे क्योंकि अलगर जब लाइच जलेगा तो बाहर के लोग को पता नहीं चलेगा कि अंदर में कोई लोग है तो इससे एनिमी से बसने के लिए ऐसा करते थे वो लोग तो वो ब्लैक आउट पर अभी भी टंगे हुए थे खिरकी पे उनके रेंटेड रूम में और उनके जो ट्रेवल का ड्रोवर था उसमें एक मुट्टी भर कट्लेडी वह जो चमच छूडी फॉर्ट कि यह सब रखा हुआ था इससे जादा कुछ नहीं था तो वैसे रूम में इन समस्वान को लेके जाके भी क्या करेंगी वो उन्होंने ठान लिया कि डिसाइड किया कि यह एड्रेस अब भूल जाना है मुझे हर चीज भूल जाना है वो सबसे आसान तरीका होगा इन सब चीजे मुक्ती पानेगा तो यही है video story तो उमीड करते हैं आपको यह story समझस में होगा और अगर आपको यह story अच्छ लगा तो जरूर वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके जरूर बताए कि आपको यह story कैसा लगा और आपके screen पर आप देख पा रहे होंगे की एक playlist आञा होगा उस playlist प्रaga तेक येड़ू